साईं की बात। बच्चे, अरे तू घबराता क्यों है मेरे बच्चे? क्यों घबराता है? तू जानता है ना कि तू साईं का बच्चा है। तेरे साईं तेरा बाबा है, तेरा पिता है मेरे बच्चे। तू क्यों घबराता है मेरे बच्चे? क्यों? बिल्कुल मत घबराया कर। तू साईं का बच्चा है और साईं के बच्चे डरते नहीं मेरे बच्चे। चाहे कैसी भी परिस्थिति आ जाए, मैदान में उतरते हैं, जंग में लड़ते हैं और जीत कर वापस आते हैं, क्योंकि मैं तुम्हें उदी का तिलक लगाकर भेजता हूँ मेरे बच्चे उस मैदान में, और उस मैदान में तुम जंग जीत कर वापस आते हो। जो उदी है ना, ये हमेशा तुम्हारी रक्षा करती है मेरे बच्चे, हमेशा। और सुनो मेरे बच्चे, बहुत जल्द ना तुम किसी नौकरी के लिए जाने वाले हो। तुम्हारा वहाँ पर चुनाव हो जाएगा मेरे बच्चे, और बहुत अच्छी जगह पर होगा। तुम देखना, नामी गिरामी जगह पर होगा। तुम्हें बहुत अच्छा भी लगेगा वहाँ पर काम करके मेरे बच्चे, क्योंकि वो नौकरी तुम्हारे साईं ने तुम्हें दी है मेरे बच्चे, तोहफे स्वरूप में मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ कि तुम मेरी हर गुरुवार को विशेष पूजा करते हो, लेकिन मेरे बच्चे, अगर तुम्हारा स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक ना हो तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है मेरे बच्चे। मैं नहीं कहता तुमसे कि मेरी कोई विशेष तरह से पूजा करो, बस तुम्हारा जो ये भाव है ना, जो तुम्हारा ये प्यार है, मुझे यही चाहिए मेरे बच्चे, बस यही चाहिए। जो तुम हाथ जोड़कर नमस्कार करते हो, मेरे आगे नतमस्तक होते हो ना, तो बस मेरे बच्चे, मैं इतने में ही पिघल जाता हूँ। तेरी भक्ति और भाव से ना मेरे बच्चे, मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा। तेरे अंदर से जो सकारात्मक ऊर्जा निकलती है ना, वही मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है मेरे बच्चे। और तू चारों तरफ दुनिया में ना अच्छाई ही फैलाता है। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, तेरे अंदर भी बहुत दुख दर्द है, लेकिन तू किसी को दिखाता नहीं, जताता नहीं मेरे बच्चे। और हमेशा तेरे चेहरे पर एक मुस्कान रहती है मेरे बच्चे, और वही मुस्कान मेरे बच्चे दुनिया का दुख दूर करती है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो तुमसे प्रेरणा लेते हैं मेरे बच्चे। तुम्हारी वजह से मेरे बच्चे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सीखते हैं, ज़िंदगी को सीखते हैं, जीना सीखते हैं, अपने साईं पर विश्वास करते हैं मेरे बच्चे, सिर्फ तुम्हारे कारण मेरे बच्चे, क्योंकि तुम उनका विश्वास दृढ़ करते हो मेरे अनुभव बताकर। जब तुम मेरे अनुभव उन्हें बताते हो ना मेरे बच्चे, तो उन्हें भी लगता है कि हाँ साईं है। कहीं ना कहीं जहाँ उनके मन में शंका होती है ना, लेकिन कहीं ना कहीं किसी ना किसी कोने में उन्हें लगता है हाँ साईं है, साईं सबके साथ में है। और तुम्हारा यही विश्वास उनका विश्वास बढ़ाता है मेरे बच्चे। और जो तुम ये नेक काम करते हो ना मेरे बच्चे, इसकी वजह से किसी की ज़िंदगी में उम्मीद दोबारा से जागृत होती है मेरे बच्चे। जो कहीं मर गई होती है ना, वो दोबारा से ज़िंदा होती है मेरे बच्चे। तुम्हारे विश्वास पर, तुम्हारे साईं के विश्वास पर तुम बहुत अच्छा काम करते हो मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, जहाँ कहीं तुम्हें जाना है ना तो वहाँ पहले जांच पड़ताल कर लो, खुद देखभाल कर लो जाकर, उसके बाद ही जाना, क्योंकि लोगों की सुनोगे ना, लोगों के कहने पे चलोगे तो तुम्हें संतुष्टि नहीं मिलेगी मेरे बच्चे, क्योंकि मैं जानता हूँ जब तक तुम खुद नहीं जाते हो, खुद तुम वहाँ नहीं रहते हो, देखते हो, तब तक तुम्हें संतुष्टि नहीं मिलती है मेरे बच्चे। हर इंसान अपने अपने सोच के हिसाब से बताता है मेरे बच्चे। जो तुम्हारी सोच है, जो तुम्हारा करना है, जो तुम्हारे नियम है, उसे तुम खुद ही आंकलन कर सकते हो। तो खुद जाओ, खुद संतुष्ट रहो और उसके बाद ही वहाँ जाना मेरे बच्चे। किसी के कहने पर मत जाना। जहाँ तुम्हारा मन करे, जहाँ तुम्हारा मन संतुष्ट हो, जहाँ तुम्हें अच्छा लगे, जहाँ तुम्हें सहूलियत लगे, वहीं जाना मेरे बच्चे। और कुछ मेरे बच्चे चाहते हैं कि मेरे चरण उनके घर पर जाएं, मेरे चरण पादुका उनके घर पर जाए। तो हाँ मेरे बच्चे, ज़रूर जाएगा मेरे बच्चे, ज़रूर आएगा। तुम्हारे घर पर मैं आऊँगा, बहुत जल्द आऊँगा, चरण पादुका के रूप में आऊँगा मेरे बच्चे, मैं तुम्हारे घर पर आऊँगा। और सुनो, जो मेरे बच्चे विश्वास करते हैं ना मुझ पर, तो वो औषधि के साथ साथ उदी जल लिया करो। अगर तुम ऐसा करोगे ना, तो जिस औषधि के साथ तुम उदी जल पीते हो ना, एक दिन वो आएगा कि तुम्हें वो एक एक औषधि भी नहीं खानी पड़ेगी, सिर्फ तुम उदी खाओगे और वो औषधि छूट जाएगी मेरे बच्चे, हमेशा हमेशा के लिए। इतना विश्वास रखना। जो मेरा बच्चा उदी जल पूरे विश्वास से लेता है ना, उसके सारे दुख और दर्द, उसके सारे कष्टों को मैं दूर करता हूँ मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ। और सुनो मेरे बच्चे, जो तुम्हारे अंदर शारीरिक परेशानी है ना, उसके लिए तुम्हें बार बार हॉस्पिटल के चक्कर काटने पड़ते हैं, बार बार डॉक्टर से मिलने जाना पड़ता है, हर हफ्ते तुम्हें जाना पड़ता है ना, तो तुम्हें नहीं जाना पड़ेगा। रोज़ एक काम किया करो, कष्ट निवारण मंत्र का जाप किया करो और मेरे मंदिर का फूल अपने पास हमेशा रखा करो। फिर देखना मेरे बच्चे, तुम्हारे कष्ट दूर हो जाएंगे मेरे बच्चे। और तुम्हारे जो आए दिन चक्कर लगते हैं ना मेरे बच्चे, ये भी लगना बंद हो जाएंगे मेरे बच्चे। मैं जानता हूँ कि तुम बहुत परेशान आ चुके हो, बहुत परेशान। और सुनो, कुछ मेरे बच्चों को ना घर पे ढंग से खाना बनाना नहीं आता, क्योंकि उन्होंने अभी नया नया शुरुआत की है, उन्हें पहले नहीं आता था, लेकिन उन्होंने अपने साईं के भरोसे शुरू किया है। तो करो मेरे बच्चे, तुम कैसा भी खाना बनाओ, जब तुम मेरा नाम लेकर बनाओगे ना, तो वो स्वादिष्ट अपने आप बनेगा मेरे बच्चे। और एक काम किया करो, जब भी तुम खाना बनाते हो ना, तो खाना बनाने के बाद खाने में उदी डाल दिया करो, उसका स्वाद दुगना हो जाएगा मेरे बच्चे। और साई राम साई राम कर कर बनाया करो, हाथ तुम्हारे चलेंगे, लेकिन करवाऊंगा मैं तुमसे। तुम देखना मेरे बच्चे, तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा, कोई कुछ नहीं सुनाएगा मेरे बच्चे, बल्कि तुम्हारी तारीफ ही होगी। और देखना, ऐसा खाना बनेगा ना कि सबको लगेगा कि तुम आज से नहीं कितने सालों से खाना बना रहे हो मेरे बच्चे। तुम देखो, करो मेरे बच्चे, और सुनो मेरे बच्चे, आज अन्नदान करना बिल्कुल भी मत भूलना मेरे बच्चे, चाहे किसी प्राणी को खिलाओ या किसी पशु पक्षी को खिलाओ मेरे बच्चे, लेकिन खिलाओ मेरे बच्चे, ज़रूर खिलाओ। और सुनो, कुछ अपने बच्चों से कहना चाहता हूँ, तुम्हारी चौखट पे जो रोज़ जो पशु आता है ना मेरे बच्चे, उसे मैं ही भेजता हूँ मेरे बच्चे। तुम्हारे चौखट पर, तुम्हारे दरवाजे पर रोज़ आकर बैठ जाता है, इस इंतज़ार में कि तुम उसे कुछ खाने को दोगे। आता है ना, वो यूं ही नहीं आता मेरे बच्चे, उसे मैं भेजता हूँ, क्योंकि इससे तुम्हारे कुछ कर्म कटेंगे मेरे बच्चे। जो तुम सेवा करोगे ना, इससे तुम्हारे कर्म कटेंगे। कुछ तुम्हारे कर्म ऐसे हैं जो बुरी तरह से तुम्हारे परेशानी का कारण बन चुके हैं। बहुत सारी चीज़ें तुम्हारे जीवन में ऐसी चल रही हैं जहाँ पर होते होते अटक जाती है। तो बस वही मेरे बच्चे, इसलिए मेरे बच्चे मैं चाहता हूँ कि तू अन्नदान करे और उसके ज़रिए तेरे वो सारे कर्म कट जाए, अशुभ कर्म कट जाए और तेरे जीवन में खुशहाली आए मेरे बच्चे, तेरे सारे काम बनने शुरू हो जाएंगे। बस तुम अन्नदान करना मेरे बच्चे, करना ज़रूर करना मेरे बच्चे। और सुनो, कुछ अपने बच्चों से कहना चाहता हूँ कि अपने बच्चों को भी अच्छे संस्कार दो मेरे बच्चे, उन्हें अभी से चीज़ें सिखाओ मेरे बच्चे। मेरे ग्यारह वचन, मेरा कष्ट निवारण मंत्र थोड़ा थोड़ा उनके पास बैठकर करवाया करो उनसे। और जो बहुत छोटे बच्चे हैं ना, उन्हें गोद में बिठाकर उनके कानों में सुनाया करो मेरे बच्चे। इससे तुम्हारे बच्चों के संस्कार बहुत अच्छे होंगे और वो संस्कारी बनेंगे मेरे बच्चे। अगर अपने बच्चों को बचपन से ही संस्कारी बनाओगे ना, तो उन पर हमेशा मेरा हाथ रहेगा और वो कभी किसी गलत रास्ते पर नहीं जाएंगे मेरे बच्चे, बिल्कुल नहीं जाएंगे। वो हमेशा सही राह पे चलेंगे और माता पिता का भी आदर सम्मान करेंगे। तुम देखना। और उन बच्चों को भी उदी जल पिलाया करो, रोज़ पिलाया करो मेरे बच्चे। और सुनो, जब आज मंदिर जाओ तो 108 बार मेरे बच्चे मेरा नाम जाप करना। जो भी तुम्हारे रुके हुए काम हैं, जो भी अटके हुए काम हैं, वो होने शुरू हो जाएंगे। खुश रहो। आज का मध्याह्न साई संदेश समाप्त हुआ।